आज मैं बात करने जा रहा हूँ ऐसे फिल्म एक्टर की जिसे बड़ा रोल हासिल करने में बारह साल लग गए, लेकिन कुछ ही सालों में उन्होंने पूरे इंडिया में एक्टिंग से अपना नाम बना लिया। nawazuddin siddiqui का जन्म उन्नीस मई उन्नीस सौ चौहत्तर में उत्तर प्रदेश के मुजफ्फरनगर जिले के एक छोटे से गांव बुढ़ाना में हुआ था, जहां उनके पिता किसान थे। नवाजुद्दीन के नौ भाई बहन थे, जिनमें नवाज सबसे बड़े थे। स्कूलिंग के समय नवाज ने साइंस स्ट्रीम चुनी, जिसकी वजह से वो आगे चल के एक केमिस्ट के तौर पर काम करने लगे। पर नवाज को इस नौकरी से संतुष्टि नहीं मिली, उनमें और काम करने की चाह थी। नवाज को अभी तक ये नहीं पता चला था कि उनकी रुचि किस में थी, तो फिर वो और काम ढूंढने के लिए दिल्ली चले गए, जहां उनके एक दोस्त ने उन्हें एक दिन थिएटर दिखाया। उस दिन नवाज को रियलाइज हुआ कि थिएटर ही मेरी दुनिया है और इसी में मैं कुछ कर सकता हूँ। पर वो अभी भी एक आम ऑडियंस ही थे, उनके अंदर कोई कॉन्फिडेंस नहीं था, इसीलिए उन्होंने स्टार्टिंग में करीब पचास से साठ प्ले देखे। फिर कुछ समय बाद वो साक्षी थिएटर के साथ जुड़ गए और वहाँ उन्होंने मनोज बाजपेयी जैसे एक्टर के साथ काम किया। फिर उन्होंने अपने एक्टिंग के अंदर बढ़ते इंटरेस्ट को देखते हुए नेशनल स्कूल ऑफ ड्रामा में एडमिशन ले लिया और वहीं से ग्रेजुएशन पूरी की। इस समय नवाज के पास ज़्यादा पैसे नहीं थे, जिसकी वजह से उन्हें एक watchman की नौकरी करनी पड़ी। सुबह नौ से चार वो watchman थे और पाँच के बाद वो थिएटर करते थे। कुछ समय तक ऐसा ही चलता रहा। फिर वो और काम की तलाश में मुंबई चले गए, पर मुंबई ने उनकी उम्मीदों पर पानी फेर दिया। कोई भी टीवी शो मेकर अपने शो में छोटे कद के और सांवले रंग के एक्टर को लेना नहीं चाहता था। ये नवाज के लिए बहुत बड़ा चैलेंज था। उस समय नवाज के पास बिल्कुल ही पैसे नहीं थे, वो अपना रेंट भी नहीं चुका पा रहे थे। फिर उन्होंने अपने एक एन एस डी के सीनियर से पूछा अपना अपार्टमेंट शेयर करने के लिए, तो उनके सीनियर ने उनको अपने अपार्टमेंट में रहने दिया, पर बदले में नवाज को रोज अपने सीनियर के लिए खाना बनाना पड़ता था। नवाज के लिए ये जिंदगी का सबसे संघर्ष भरा साल था और फिर वो ऐसे समय में अपने गांव भी नहीं लौट सकते थे, क्योंकि वो डरते थे कि बेरोजगारी के कारण समाज उन्हें कैसे ट्रीट करेगा। तो इसीलिए वो मुंबई में ही छोटे रोल्स करते रहते थे। उन्होंने बॉलीवुड में डेब्यू किया आमिर खान की फिल्म सरफरोश के साथ, जिसमें नवाज का रोल सिर्फ दो मिनट का था, जिस पे किसी का ध्यान भी नहीं गया।
फिर ऐसे ही नवाज ने कई फिल्मों में छोटे मोटे रोल किए, जैसे जंगल मूवी और मुन्ना भाई एम बी बी एस। आठ सालों तक बॉलीवुड में स्ट्रगल करने के बाद उन्हें पहली बार दो हज़ार सात में अनुराग कश्यप ने बड़ा रोल ऑफर किया फिल्म ब्लैक फ्राइडे के लिए। फिर दो हज़ार नौ में आई हुई फिल्म देवड़ी और न्यूयॉर्क में उनको काफ़ी काम मिला। इस समय पे आके उनकी फाइनेंशियल स्थिति थोड़ी ठीक हुई थी, पर नवाज का इससे मन नहीं भरा था। उनमें और काम करने की इच्छा थी। वो हमेशा से ही कुछ नया करना चाहते थे। फिर फाइनली अनुराग कश्यप ने नवाज को लेकर एक बड़ा एक्सपेरिमेंट किया। इस बार नवाज को लीड रोल ऑफर किया गैंगस्टर faizal khan के रूप में फिल्म gangs of washepur के लिए, जिसकी वजह से नवाज पूरे देश में फेमस हो गए। उन्हें इस रोल के लिए अवार्ड से सम्मानित किया गया। फिर नवाज को काम मिला आमिर खान की फिल्म तलाश में, जिसमें उनका काफी अहम रोल था। यह अपने आप में ही बहुत बड़ी बात है। फिर तो जैसे नवाज ने बॉलीवुड में एक पकड़ ही बना ली थी। फिर नवाज ने kick, Badlapur, Manjhi the mountain man और bajarangivbhaijaan में काम किया। नवाजुद्दीन कहते हैं कि film didn't happen by chance and I too wasn't prepared. कोई लॉटरी नहीं लगी थी। फिर बाद में गेम समझ में आया, उसमें तो बारह साल लग गए। दोस्तों, हमारा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। इस वीडियो को लाइक करके आप हमारा मनोबल बढ़ा सकते हैं। दोस्तों, अगर आप हमारे आगे आने वाले वीडियो को मिस नहीं करना चाहते तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें। आपको ये वीडियो कैसा लगा कृपया कमेंट करके ज़रूर बताएं।